नमस्कार किसान भाइयों, A4 channel पर आपका स्वागत है। आज की वीडियो में अभी तक की गेहूं की सबसे अधिक पैदावार देने वाली वैरायटी के संबंध में मैं आपको पूर्ण जानकारी देने जा रहा हूं। किसान भाइयों, भारतीय गेहूं एवं जौ अनुसंधान संस्थान करनाल हरियाणा ने इस वैरायटी को वर्षों की मेहनत के बाद तैयार किया है। इस वैरायटी का नाम कर्ण वंदना डी बी डब्ल्यू एक सौ सतासी है और यह वैरायटी अब तक की सबसे अधिक उपज देने वाली वैरायटी है। इसकी बुआई के 80 दिन बाद इसमें बालियां निकल आती है और यह वैरायटी पकने में 120 दिन का समय लेती है। किसान भाइयों, यह वैरायटी उन किसानों के लिए वरदान से कम नहीं जो गेहूं की कटाई के बाद गन्ना लगाते हैं। उन्हें 10 या 15 दिन पहले गन्ना लगाने का मौका मिल जाता है। इसके पौधे की लंबाई 100 सेंटीमीटर है। इसका पौधा काफ़ी मजबूत होता है और वह बड़ा होने पर यदि इसमें पानी लगा दिया जाता है और हवा भी चलती है तो गिरता नहीं है। इसकी जड़ें काफ़ी लंबी होती हैं जो ज़मीन में नीचे अंदर तक चली जाती हैं। इसकी बुआई का क्षेत्र हरियाणा, पंजाब, राजस्थान, दिल्ली, उत्तर प्रदेश, हिमाचल प्रदेश अच्छा माना गया है। यदि इसकी उपज की बात करें तो अन्य वैरायटी से उत्पादन प्रति हेक्टर औसत पैंसठ क्विंटल के आसपास रहता है, जबकि कर्ण वंदना का उत्पादन प्रति हेक्टर 80 क्विंटल तक हो जाता है। इस प्रकार यह वैरायटी उत्पादन के मामले में अन्य वैरायटी से कहीं आगे है। इस वैरायटी में प्रोटीन, आयरन व जस्ता भी अन्य वैरायटी के मुकाबले कहीं ज़्यादा होता है और इस वैरायटी में पीला रतवा व झुलसा रोग नहीं लगता। किसान भाइयों, अब इस वैरायटी में एक समस्या इसके बीज के मिलने की है, क्योंकि यह नई वैरायटी है और अभी तक सभी बीज की दुकानों पर इसका बीज उपलब्ध नहीं हो पाया है। पिछले वर्ष को देखें तो करनाल अनुसंधान संस्थान ने प्रत्येक किसान को आधार कार्ड के हिसाब से टोकन बांटे थे और प्रत्येक टोकन पर एक निश्चित मात्रा में बीज उपलब्ध कराया था। यदि आप इस वैरायटी की बुआई करना चाहते हैं तो अपने सरकारी नज़दीक के बीज गोदाम पर जाकर उनसे बीज के संबंध में जानकारी प्राप्त कर सकते हैं। किसान भाइयों, यह वैरायटी बहुत अच्छी है, इसे लगाकर आप अधिक उत्पादन ले सकते हैं। ऐसी ही जानकारी आपको आगे भी मिलती रहे, इसके लिए a4 channel को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, शेयर करें। फिर मिलते हैं एक नई वीडियो के साथ। जय हिंद।